तो ये देख सकते हो पल्स आने वाली है मात्र अस्सी रुपए किलो, ये तीन सौ बीस रुपए का माल रहने वाला है। आप डेढ़ सौ रुपए किलो तक बेच सकते हो इसको। ये देख सकते हो मावा मलाई आने वाली है अस्सी रुपए किलो, दो सौ साठ रुपए का माल आने वाला है। आप इसको डेढ़ सौ रुपए किलो भी बेच सकते हो। ये देख सकते हो दोस्तों अस्सी रुपए किलो में तीन सौ का माल। ये देख सकते हो अस्सी रुपए किलो में दो सौ अस्सी का माल। इसके अंदर काफी सारे फ्लेवर आ जाएंगे अपने पास, मात्र अस्सी रुपए किलो मिलने वाली है। इसमें पिचहत्तर रुपए किलो से वैरायटी स्टार्ट होने वाली है।
दोस्तों एक बार फिर से लेकर आ चुका हूं आप लोगों के लिए एक और जबरदस्त बिजनेस आइडिया जिसकी डिमांड आज के समय में इतनी ज्यादा है। और लास्ट वीडियो जो हमने वीडियो शूट करी थी दोस्तों, 6 लाख से ज्यादा व्यूवर्स ने उस वीडियो को देखा है और रेस्पॉन्स इतना अच्छा मिला था कि आज फिर से मैं आपको उसी स्टोर पर लेकर आ चुका हूं और आज फिर से हम करने वाले हैं ये जबरदस्त बिजनेस आइडिया कवर और आपको देने वाले हैं एक बेहतरीन बिजनेस अपॉर्चुनिटी जिसमें मात्र आप छोटा सा इन्वेस्टमेंट करके अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं और हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट तक का मार्जिन अर्न कर सकते हैं। तो आज हमारे साथ में फिर से भैया, कैसे हैं अंकित भैया?
बढ़िया भैया।
एक बार हमारे व्यूअर्स को बताइए कि सर आज की वीडियो में क्या खास होने वाला है।
तो भैया मैं वीडियो की शुरुआत करने से पहले बता देना चाहूंगा कि मेरी फर्म का नाम Maheshwari Trading Company रहने वाला है।
जी
मेरा जो एड्रेस है जो 97A Nirmal Vihar Jaipur में रहने वाला है। तो तो भैया हमारी डील टॉफी टॉयज और काफी मतलब जो प्रमोशनल टॉयज होते हैं, कैंडी फिलिंग टॉयज होते हैं और कैंडिया, इनमें रहने वाली है।
हम्म अच्छा ये बताइए भैया, बिजनेस अगर शुरू करना चाहता है तो कोई कितना इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा?
भैया मात्र आठ हजार रुपए लगाकर बिजनेस की शुरुआत कर सकता है।
तो दोस्तों आठ हजार रुपए लगाकर आपको ये बिजनेस शुरू करना है और जो आठ हजार रुपए आप इन्वेस्ट करेंगे ना वो आपके सोलह बीस हजार कब हो जाएंगे आपको पता नहीं चलेगा। भैया बिना देरी के पहले टॉफियां दिखाएं।
बिल्कुल भैया। तो भैया शुरुआत करना चाहूंगा, पच्चीस पैसे वाले आइटम आते हैं ना, हार्ड कैंडी में आते हैं, ये आपको साढ़े चार सौ पीस आ जाते हैं एक किलो में।
जी। ओके,
ये पिचहत्तर रुपए किलो आने वाला है अपने पास से।
एक किलो में साढ़े चार सौ पीस, ठीक है। ये पिचहत्तर रुपए किलो में आने वाला है, मतलब
अब मा, कहीं मार्केट में एक का दो भी बिकता है, कहीं एक का तीन भी बिकता है।
अच्छा
हर मार्केट का अलग अलग सिस्टम होता है, पर अपने यहाँ से पिचहत्तर में चार सौ चालीस पीस से साढ़े चार सौ पीस आएंगे एक किलो में।
अच्छा, एक किलो में साढ़े चार सौ पीस तक आ जाएंगे।
हाँ हाँ।
तो मतलब एक तरीके से अगर आ, देखा जाए तो पिचहत्तर रुपए में लेकर डेढ़ सौ दो सौ रुपए में आसानी से सेल होगा।
अब वो बेचने वाले के उस हाँ उसके मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है कि वो वहां कितने का बिकता है।
जी
ठीक है, इसके बाद ये पचास पैसे वाले आइटम आएंगे भैया। इसमें फ्लेवर काफी सारे आ जाएंगे, पर अभी स्टॉक में तीन चार फ्लेवर रख रखे हुए हैं।
जी। जी
ये देख सकते हो, ये अस्सी रुपए किलो आएगा। इसमें हाँ, इसमें साढ़े चार सौ दाने आते हैं एक किलो में।
अस्सी रुपए किलो। अच्छा, एक किलो में
अस्सी रुपए में दो सौ बीस से दो सौ पच्चीस रुपए का माल आने वाला है।
क्या बात है। तो देख रहे हैं आप, मतलब जस्ट डबल से भी ज्यादा का मार्जिन आपको मिल जाएगा।
हाँ, अब आप इसमें देख सकते हो भैया तीन फ्लेवर अभी एट प्रेजेंट में अवेलेबल है, पर इसमें सात आठ फ्लेवर आते हैं स्टॉक में।
ओके, ये कच्चा आम हो गया और ये
हाँ, ये लंदन डेयरी हो, हो गया, जो पार्ले का आता है जो अलग आता है, ये अलग आता है।
अच्छा, ये देखिए, ये एक ही एक ही toffee है, फ्लेवर अलग है, ठीक है।
हाँ हाँ, ये फ्लेवर अलग अलग है।
ओके
अब इसमें भैया एक रुपए में मैं कैंडी में दिखा देना चाहूंगा, जो पल्स होती है जो लोकल मार्केट में चलती है, ये वाली होती है जो अस्सी रुपए किलो आएगी, इसमें तीन सौ बीस पीस आएंगे एक किलो में।
जी, जी। अच्छा, एक किलो में 320 पीस
अस्सी रुपए में तीन सौ बीस रुपए का माल आएगा।
और बिकती कितने में?
बिकती भैया आप आराम से ऐसे करो, पिचहत्तर रुपए में डेढ़ सौ का माल दुकानदार को दे दो।
अच्छा, मतलब होलसेलर।
हाँ तो हाँ, होलसेल आप दुकानदार को अगर आप सेल करते हो, आधे किलो का अगर आप पैकिंग बनाते हो, आपको चालीस रुपए में पड़ने वाला है और आप तीस से चालीस रुपए मतलब डबल कर सकते हो आप, आप अपने पैसे को।
हम्म बिल्कुल, मतलब दोस्तों अगर आप यहां से माल ले जाकर नियर बाई में अपनी जो छोटी छोटी दुकानें हैं ना उन पर भी अगर सेल करोगे ना तो 100% का मार्जिन मिल जाएगा, और अगर आप डायरेक्टली रिटेल में सेल करोगे तो आपको 200% तक का मिल जाएगा।
तो आपको हाँ, पर डिपेंड करता है कि आप कितनी मेहनत करते हो। आपको अपने मार्केट की एक बार नॉलेज लेनी है, फिर उसके अकॉर्डिंग काम करना है।
बिल्कुल।
बहुत से लोग बाग क्या है, बिना नॉलेज के काम में आ जाता है, फिर बोलते हैं कि भैया हमारा माल बिक नहीं रहा। भैया बिकने को तो ऐसा है कि जो ऑलरेडी सप्लाई कर रहा है ना, उनको पता होता है कितने का क्या माल ऑलरेडी आ रहा है और यहाँ पे कितना सस्ता मिल रहा है।
हम्म बिल्कुल। और दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे ये पूरा का पूरा स्टॉक रहने वाला है। अच्छा मैं भैया एक बार अंदर का पूरा और स्टॉक दिखा दीजिए।
आप देख सकते हो। हाँ स्टॉक तो हाँ एक बार स्टॉक अंदर का भी दिखा देते हैं, फिर उसके बाद यहाँ की वैरायटी भी कवर करेंगे।
जी जी।
आपको मैं दिखा देना चाहूंगा कैंडी का स्टॉक हमारे पास यहाँ पे भी लगा हुआ है। ये देख सकते हो, यहाँ पे कैंडी का पूरा स्टॉक मिल जाएगा। हार्ड कैंडी का यहाँ पे स्टॉक लगा हुआ है, toffee का स्टॉक आपने बाहर देखा ही था। अब इनके अंदर सभी के अंदर जैसे आप देख सकते हो, इसके अंदर पल्स है तो पल्स के भी इतने सारे कट्टे मिल जाएंगे, लॉलीपॉप के कट्टे मिल जाएंगे। ये देख सकते हो पान वगैरह जो बाहर रखी हुई थी, यहाँ पे अपने पास स्टॉक में भी सारे आइटम अवेलेबल मिल जाएंगे।
ओके, तो स्टॉक की कोई कमी नहीं है।
हाँ, स्टॉक की कोई कमी नहीं रहने वाली। इन टॉयज के बारे में नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर करेंगे कि टॉयज की कितनी ज्यादा मतलब कितनी सारी वैरायटी है, एक एक आइटम दिखाएंगे अपन। तो भैया इसके बाद मैं वैरायटी दिखाना चाहूंगा।
बिल्कुल।
अभी अपने स्टॉक दिखाया है तो इसके बाद आप देख सकते हो कैंडी के अंदर है ना, ये देख सकते हो फ्लेवर देखो आप, बोन बोन है, कॉफी है, पान है, मिल्की है, ग्रीन एप्पल है, मावा मलाई है।
जी। हम्म
ये कैंडी के अंदर मतलब काफी अच्छे फ्लेवर है जो मार्केट में काफी अच्छे चलते हैं। ये अस्सी रुपए किलो आएगा, साढ़े बारह किलो का बैग आता है एक आइटम का।
जी। अच्छा, ये ये पूरा बैग साढ़े बारह किलो का रहेगा।
हाँ भैया पैक टू पैक बैग देते हैं। कोई मतलब काफी लोगों का मैसेज आता है भैया एक किलो मिल जाएगा, दो किलो मिल जाएगा, नहीं मिलेगा।
हम्म बिल्कुल।
पैक टू पैक बैग आएगा। दस किलो का बैग होगा तो दस किलो आएगा, साढ़े बारह किलो का तो साढ़े बारह किलो आएगा।
ठीक है,
ये आपको अस्सी रुपए में दो सौ साठ रुपए का माल मिलने वाला है।
अस्सी रुपए का मिलेगा दोस्तों, और एक किलो में दो सौ साठ रुपए तक आप सेल कर सकते हो।
दो सौ हाँ दो सौ साठ पीस आएंगे बिल्कुल भैया।
ठीक है।
दाना काफी अच्छा रहने वाला है, इसमें काफी छोटे दाने के भी पीस आते हैं पर वो बिकते नहीं है मार्केट में।
हम्म मैं आपको एक ओपन करके ही बताता हूँ, देखो आपको क्वालिटी का आइडिया लगेगा। देखिए बिल्कुल इस तरीके की क्वालिटी मिलने वाली है। तो एक रुपए में एक मार्केट में सेल होती है।
हाँ ये मावा मलाई करके देख सकते हो आप। हाँ एक रुपए में एक मार्केट में सेल होने वाला है।
ठीक है, और इसमें आपने फ्लेवर देख लिए आगे।
हाँ इसमें ये हाँ तो भैया इसके अंदर लड्डू वाले आइटम आते हैं, जिन इनको लड्डू में बोला जाता है ना।
हम्म, जी। हम्म
ये एक रुपए की सेल वाला आइटम है, तीन सौ पीस आते हैं इसमें। ये भी अस्सी रुपए किलो आएगा अपने पास से, दस दस किलो के बैग आते हैं।
अच्छा, ठीक है।
इसमें काफी फ्लेवर आ जाते हैं, देख सकते हो दूध मलाई है, किटकैट है, इक्लियर है, काजू बटर है, डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर अपने पास आने वाले हैं।
ये देखो, ये दूध मलाई होगी, ये किटकैट हो गई आपकी।
हाँ हाँ ये किटकैट हो गई और ये दे, देख सकते हो इक्लियर्स है, ये काजू बटर है।
हम्म अच्छा, वो वाली काजू बटर है।
हाँ
तो ये ये क्या रेट बताई भैया आपने?
ये भैया अस्सी रुपए किलो है।
अस्सी रुपए किलो बताइए।
हाँ ये अस्सी रुपए किलो।
ठीक है
इसके बाद भैया जो बाहर वाला आइटम आता है, मैं बाहर में दिखा देना चाहूंगा, ये बाहर वाला आइटम आता है।
जी। अच्छा।
अब इसमें मच है और आप देख सकते हो किशमिश है।
हम्म बिल्कुल, ये देखो, ये मच हो गया आपका, ये किस्मी हो गया, यहाँ पर आप देख सकते हैं।
आप फ्लेवर दिखाओ भैया, आप फ्लेवर दिखाओ कितने सारे फ्लेवर है इसके अंदर।
ये डे डेली रिच है।
ये देखिए ये देखिए, फ्लेवर्स भी मतलब काफ़ी अच्छे मिल जाएंगे।
हाँ ये मिल्क फ्रेश है आगे, ये देख सकते हो, ये भी काफी अच्छा मार्केट में चलता है।
बोनेटो, ठीक है, ये वहां पर देखिए।
स्ट्रॉबेरी है, मैंगो है, आप देखो फ्लेवर देखो, ये अस्सी रुपए किलो आएगा, इसमें दो सौ अस्सी रुपए का माल आएगा एक किलो में।
हम्म अच्छा, दो सौ अस्सी रुपए का माल आएगा, दो सौ अस्सी पीस आने वाले हैं और एक रुपए का एक सेल करे, करेंगे और अपने को कितने मिलेगा?
हाँ दो सौ अस्सी पीस आएंगे एक किलो में, एक रुपए में एक मार्केट में बिकेगा बिल्कुल, मात्र अस्सी रुपए किलो में।
अस्सी रुपए में। ठीक है, तो ये देखिए दोस्तों इतना मार्जिन मिलता है।
हाँ अगर कोई कस्टमर आधी किलो की भी पैकिंग करता है तो उसको चालीस रुपए में आधी किलो की पैकिंग बन के तैयार होगी, उसमें एक सौ चालीस रुपए का माल रहेगा।
हम्म
अगर वो दुकानदार को सत्तर में भी देता है ना तो भैया उसका बीस से तीस रुपए के बीच में, क्यों, हाँ आधे किलो पे मार्जिन मिल जाएगा।
क्या बात है। हम्म हम्म आधा किलो का मार्जिन मिलने वाला है।
अगर वो डेली की बीस पोलोथीन भी बेच देता है ना, आधी आधी किलो की मात्र दस किलो माल बेच देता है, तो आप आराम से वो साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपए इजीली कमा सकता है।
हम्म कमा सकता है। और दोस्तों एक मतलब एक छोटी सी गणित ये लगाई कि अगर एक एक दिन में आप मान लीजिए एक गांव के आसपास के दुकानों पे पचास दुकानों पे भी अगर रोज जाते हैं और एक एक किलो भी अगर बेचते हैं तो पचास किलो आपकी रोज की निकलने वाली है, राइट।
और बिल्कुल हाँ। बिल्कुल भैया,
और पचास किलो अगर आप दिन का बेच देते हैं तो आपको प्रॉफिट कितना मिलने वाला है अगर आप होलसेलर या दुकानदार को बेचेंगे तो?
अगर मात्र मात्र बीस रुपए किलो का भी मार्जिन लेके अगर कोई बंदा काम करता है और डेली के पचास किलो माल बेच देता है तो हजार रुपए का प्रॉफिट मिल जाता है।
जी हम्म हजार रुपए प्रॉफिट हो रहा है।
और भैया लागत, और लागत कितनी कम है, मात्र आठ हजार रुपए।
और बीस रुपए का तो भैया ने बहुत कम बताया, आठ हजार रुपए की, राइट। तो और आगे देखिए दोस्तों यहाँ पर ये पूरा का पूरा स्टॉक रहने वाला है।
हाँ ये देख सकते हो, हाँ ये बार वाला आइटम है, ये देख सकते हो हमारे बार वगैरह ये लगे हुए हैं।
हम्म ठीक है जी
जो भी आइटम चाहिए। मेन क्या होता है भैया, अभी बारिश के मौसम में स्टॉक कम आ रहा था, अब बारिश का मौसम जा चुका है तो रेगुलर स्टॉक आता रहेगा इन आइटम्स में।
जी भैया लॉलीपॉप में और दिखाओ।
हाँ भैया ये लॉलीपॉप देख सकते हो, ये दो रुपए की सेल वाली लॉलीपॉप है।
अच्छा,
हाँ ये दस किलो का बैग आएगा अपने पास से, ये नब्बे नब्बे रुपए किलो आएगा अपने पास, एक सौ दस पीस आते हैं इसमें।
और क्या कितने रुपए मिलेगा? और 110 पीस, तो मतलब 110 पीस जो दो रुपए के हिसाब से अगर सेल करेंगे 220 रुपए में सेल होगा और मिलेगा कितने में?
हाँ एक किलो में एक सौ दस, दो सौ बीस रुपए का माल है। हाँ ये, हाँ नब्बे रुपए किलो में ये एक रुपए सेल वाला माल है।
नब्बे रुपए में।
ये देख सकते हो, इसमें कलर वगैरह काफी आते हैं, व्हाइट पोलोथीन भी आती है, ये वाली पोलोथीन भी आती है और अलग पोलोथीन भी आती है।
ठीक है,
ये अपने पास पिचासी रुपए किलो आएगा एक रुपए सेल वाला माल।
अच्छा पिचासी रुपए किलो। और एक किलो में कितने पीस आएंगे?
हाँ एक रुपए, इसमें दो सौ चालीस पीस आने वाले हैं,
240, मतलब पिचासी रुपए में खरीद कर 240 तक आप इसे रिटेल में सेल कर सकते हैं और होलसेल में 100% के मार्जिन में इजीली सेल होगा।
दो सौ चालीस रुपए का माल। हाँ अगर कोई, हाँ आराम से
अच्छा, जैसे यहां पर देखेंगे तो इसमें भी कलर्स काफी मिल जाएंगे आपको। अच्छा, ये कलर्स है कि ये फ्लेवर है भैया?
भैया फ्लेवर है इसमें, इसके अंदर अलग अलग फ्लेवर मिलेगा।
अच्छा अच्छा ठीक है, तो ये पूरा का पूरा रहने वाला है लॉलीपॉप का सेक्शन।
हाँ
अच्छा भैया, एक बार जैसे कि किसी व्यूअर को अपन को ऑर्डर करना है, अब वैरायटी तो क्योंकि हम एक वीडियो में तो सारी दिखा नहीं सकते, वैरायटी अगर चेक करनी है, रेट चेक करनी है, कैसे वो जानेंगे?
हाँ भैया देखो सबसे सिंपल तरीका है, आप मेरे व्हाट्सएप नंबर जो दिए गए स्क्रीन पे उस पे मैसेज करोगे तो आपको एक मैसेज आएगा, ऑटोमेटिक मैसेज आएगा, उसको पूरा पढ़िए, उसमें एड्रेस, लोकेशन और कैटलॉग का लिंक दिया रहेगा।
हम्म ठीक है,
अगर आपको कैटलॉग का लिंक भी समझ नहीं आता है तो मैं आपको दिखा देना चाहूंगा कि कैसे आपको देखना है।
अच्छा।
देख सकते हो ये जैसे मेरा नंबर है, इस पे आप मैसेज करते हो तो आपको ये ऊपर शो होगा, कॉल का निशान शो होगा और ये दुकान का।
आप दुकान पे क्लिक करते हैं दोस्तों तो आपको एक कैटलॉग शो हो जाएगी। अब आपको क्या करना है, आपको जो भी माल देखना है, जैसे कि आपको कैंडी की रिक्वायरमेंट है तो कैंडी के आगे सी ऑल करके लिखा हुआ है, इस पे क्लिक करोगे तो सारी चीजों की फोटो, रेट सब कुछ आपके सामने आ जाएगी।
अच्छा।
जो भी आइटम आपको देखना है ऐसे देख सकते हो। जो भी आपको एक बैग खरीदना है एक बैग सेलेक्ट कर सकते हो, इसका खरीदना है इसका सेलेक्ट कर सकते हो, और आप ऑर्डर प्लेस यहीं से भी कर सकते हो। ये ऑर्डर प्लेस यहाँ से भी हो जाएगा, हमारे पास इसका मैसेज आ जाएगा, हम इसके बाद आपको आगे की जानकारी आपसे ले लेंगे।
ठीक है, तो इस तरीके से मतलब पूरा ऑटोमेटेड है, जो भी ऑर्डर करना है रेट वाइज कितने में सेल है, कितने पीस आएंगे, सब कुछ मिल जाएगा।
आपको हाँ हाँ सब कुछ आप हाँ व्हाट्सएप पे आप सब कुछ देख सकते हो। आपको फोन दो दोस्तों, सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि कॉल इतने आते हैं कि पूरे कॉल अटेंड करना पॉसिबल भी नहीं होता।
Right।
ज्यादा से ज्यादा कोशिश करो कि व्हाट्सएप पे मैसेज करो और आप चीजें देखो, फिर उसके बाद कोई क्वेश्चन हो तो फिर आप पूछो हमसे।
तो दोस्तों आज फिर से हमने आप लोगों के लिए एक और बेहतरीन बिजनेस आइडिया कवर किया और एक ऐसा बिजनेस जिसमें मात्र आपको आठ हजार रुपए लगाने हैं और आप अपना खुद का एक अच्छा बिजनेस सेटअप कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप एक लो इन्वेस्टमेंट, हाई प्रॉफिटेबल और एक risk free business idea search करें ना, तो इससे अच्छा बिजनेस कोई नहीं हो सकता, क्योंकि दोस्तों आप जान रहे हैं इन प्रोडक्ट की, इन टॉफियों की डिमांड मार्केट में कितनी है और प्रॉफिट मार्जिन तो हमने हर एक टॉफी के साथ साथ में हमने आपको बताया ही है। तो आपको अभी तक ये समझ में आ गया होगा कि अगर आप ये बिजनेस करते हैं तो आप इजीली अपने एरिया में भी सेल करके 100 टू 100% तक का मार्जिन अर्न कर सकते हैं। आप एक अपने एरिया में होलसेलर बन सकते हैं और इन प्रोडक्ट को सेल करके अच्छा, अच्छा खासा मार्जिन अर्न कर सकते हैं। अगर आपको और भी डिटेल चाहिए इस बिजनेस के बारे में या फिर किसी टॉफी के बारे में, तो भैया के नंबर मैंने स्क्रीन पर दिए गए हैं, आप घर बैठे भी ऑर्डर मंगवा सकते हैं, घर बैठे आपको ऑर्डर मिल जाएगा। और अगर आप चाहते हैं यहां पर आकर भैया से मिलकर ऑर्डर लेना तो वो भी आपको यहां पर मिल जाएगा। नेक्स्ट टाइम जैसे भी सात आठ दिन बाद में एक और वीडियो भैया की आ रही है जिसमें हम इस तरीके के जो टॉयज होते हैं, जो इस तरीके की डिमांड, इस तरीके के जो एक कह सकते हैं इसके अंदर toffee आती है, टॉयज आते हैं जो बच्चों को बहुत पसंद आते हैं, वो वीडियो हम नेक्स्ट वीक लाइव करने वाले हैं। तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि ऐसी ही low investment high profitable business ideas हम आप लोगों के लिए इस चैनल पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट करते हैं। और साथ में ही आप हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को भी फॉलो जरूर कर लीजिएगा।